jaijinendra दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। वह अदृश्य शक्ति कौन थी जो बंद मंदिर में रात 12 बजे घंटी बजाती रही और लोगों के रोकने के बाद भी घंटी नहीं रुकी। 4 और 5 की रात्रि बारह बजकर पाँच मिनट पर मोराझड़ी श्री parasnath दिगंबर jain आश्रय क्षेत्र में अचानक अपने आप घंटी बजने लगी तो आसपास छतों पर सो रहे ग्रामवासी आश्चर्यचकित होकर उठ खड़े हुए। मंदिर का ताला बंद है और फिर 12 बजे यह घंटी कौन बजा रहा है? हर किसी के मन में यही चल रहा था। अपने घरों से निकले मंदिर में आ गए। पुजारी ने ताला खोला और फिर सब हैरान थे कि जिस घंटी को बिजली के बटन से दबाकर अभिषेक के समय बजने के लिए शुरू किया जाता है, वह बिजली का बटन बंद होने के बावजूद घंटी बजती जा रही है। पुजारी ने उस घंटी को दोबारा ऑन ऑफ किया, लेकिन कुछ बार करने के बावजूद घंटियां के बजने का सिलसिला नहीं रुका और वह लगभग 15 मिनट तक लगातार बजती रही। कई ने उसे बजाते हुए घंटियों के वीडियो बनाए। हर कोई हैरान था। मंदिर के पुजारी अनिल शर्मा से बात करने पर उन्होंने बताया कि वह यहाँ पर 15 साल से कार्य कर रहे हैं, पर आज तक ऐसा दूसरी बार हुआ है। उसने बताया कि इस घटना के 2 दिन पहले भी यही तरह घंटियाँ बजने लगी थीं, जब प्रातःकाल में अभिषेक के लिए यहाँ पर कोई नहीं आया, क्योंकि यहाँ पर आसपास केवल 5 jain परिवार हैं और उनमें से अधिकांश शादी में बाहर गए थे और इसी कारण समय पर अभिषेक पर नहीं पहुँच सके थे। पुजारी तब भी हैरान हो गया था कि जैसे स्वयं घंटी बजकर अभिषेक करने वाले को बुला रही थी, तब भी घंटी 12 से 10 मिनट तक लगातार बजती रही और अब रात्रि पर ऐसा हो रहा है। सचमुच सभी लोग हैरान थे। यहाँ के अध्यक्ष महावीर प्रसाद jain जी ने बताया कि यह आश्चर्यकारी तीर्थ है जो ajmer से 45 किलोमीटर और किशनगढ़ से 46 किलोमीटर की दूरी पर है। 1167 में पृथ्वीराज द्वितीय ने jain मंदिर के लिए मोराझड़ी गांव दान दिया था और 1704 में छोटे से jain मंदिर को भव्य रूप दिया गया। एक समय सेठ छेगालाल जी सोनी जो धनोप ग्राम के थे, वह किसी कार्य से जा रहे थे तो बैसाख सुदी एकम के दिन पास वह रही नदी स्नान करने लगे। अचानक उन्हें कुछ शिला का आभास हुआ। उन्होंने गांव के ठाकुर से कहा कि अपने कुछ आदमी भेजकर इन दो शिलाओं को बाहर निकालने में सहयोग करें, मुझे इनमें कुछ और महसूस हो रहा है। कुछ लोग आए, पहले छोटी शिला को उल्टा किया, पलटते ही छेगालाल जी हैरान हो गए, वह तो शांतिनाथ भगवान की प्रतिमा थी। फिर जब बड़ी शिला को उल्टा किया तो वह भी हैरान हो गए, वह तो parasnath भगवान की प्रतिमा थी। दोनों प्रतिमा को नदी से निकाला गया। अलग-अलग बैलगाड़ी में रखकर उन्होंने ठाकुर से अनुरोध किया कि मैं दोनों को धनोप गांव में ले जाना चाहता हूं। ठाकुर ने सहज कह दिया, ले जाओ, पर बैलगाड़ियों अपना स्थान से एक इंच भी नहीं हिली।
कई लोगों ने उन पर धक्का लगाया, लेकिन क्या मजाल है कि वह थोड़ा सा भी सरके। फिर उनके मन में एक आभास हुआ तो लगा कि वह कहीं और जाने का संकेत दे रही हैं। उसने कह दिया, जहाँ जाना चाहती हो चली जाओ। और फिर दोनों बैलगाड़ियाँ इस तरह दौड़ी कि वह सभी लोग हैरान रह गए। parasnath भगवान वाली प्रतिमा वाली बैलगाड़ी मोरा झड़ी और सफ़ेद वर्ण वाली शांतिनाथ भगवान की प्रतिमा वाली गाड़ी देराठू जाकर रुकी और उसके बाद भगवान को भी विधिवत विराजित कर अभिषेक पूजन आदि किया जाने लगा। मंदिर को भव्य रूप बाद में दिया गया। आज भी इस क्षेत्र में अतिशय देखे जाते हैं। यह आज भी एक रहस्य बन गया है कि अभिषेक करने वाला कौन था जो दिख नहीं रहा था पर मंदिर में मौजूद था। क्या देवता अभिषेक करने की तैयारी कर रहे थे? प्रश्न चिन्ह तो इस बात पर भी कुछ संकेत देता है। दोस्तों, ऐसी वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।